क्या आप भी अपना FRONT RAISES कुछ इस तरह कर रहे हैं? इसको जानने के लिए इस वीडियो को शेयर या सेव करना ना भूलिए। अगर इस तरह कर रहे हैं तो आपका मिडिल डेल्टॉइड ज़्यादा एक्टिव है, इंटीरियर कम है, एल्बो के ऊपर बहुत ज़्यादा फोर्सेज हैं और भी प्रोफाइल पुअर है। अगर इस तरह कर रहे हैं तो आपका इंटीरियर डेल्टॉइड थोड़ा सा एक्टिव हो जाता है, बट आपका बाइसेप की इन्वॉल्वमेंट थोड़ी सी बढ़ जाती है, तो उससे बेटर है पिछले वाले से। अगर आप इस तरह कर रहे हैं तो आपका इंटीरियर डेल्टॉइड बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाता है, बट बाइसेप के ऊपर बहुत ज़्यादा लोड पड़ जाता है, बट प्रोफाइल अगेन पुअर है। अगर आप इस तरह कर रहे हैं तो आपकी रेंज जो सी है वो आधी है, बट प्रोफाइल अगेन पुअर है। और अगर आप पुली के ऊपर इस तरह कर रहे हैं तो आप बेटर हैं बाकियों से, बट इसमें भी आपकी जो सी प्रोफाइल है वो भी पुअर है। बट इन सभी चीज़ों को अगर बेटर करना है तो उसके लिए आपको अपनी शोल्डर की पूरी रेंज के ऊपर एक्सरसाइज करनी पड़ेगी अच्छी प्रोफाइल से। तो उसके लिए एक्सरसाइज ये बनती है जिसमें आप एक्सरसाइज अपने पीछे से शुरू करते हैं, जहाँ पे आपका शोल्डर फुली लेंथन पोजीशन पे होता है पर रेजिस्टेंस बिल्कुल ज़ीरो होती है। और इसको जैसे लेके जाते हैं, जैसे जैसे Muscle मेरा स्ट्रांग होना शुरू होता है रेजिस्टेंस आती है, और ऊपर पहुंचने के ऊपर जब Muscle फुली शॉर्टन होता है और वहां पे रेजिस्टेंस अगेन गिर जाती है। तो आप अगर करना चाहते हैं तो इस तरह करिए इस एक्सरसाइज को। और अगर आपके पास डंबल है तो उसको इसी तरह डंबल को इस तरह करें जो कि एक रेप्लिका बनता है बिल्कुल पुली की एक्सरसाइज के साथ। बट आपको अगर इन सारे झमेलों से हटना है तो आप सिंपल एक ओवरहेड डंबल प्रेस करिए और उसमें आपका इंटीरियर डेल्टॉइड पूरा यूज़ होगा और आपका बाइसेप और ट्राइसेप बहुत मिनिमम यूज़ होगा और आप अपना अच्छी तरह लोड भी डाल पाएंगे।